SST में 60 में से 60 आपके आएंगे CTET 2021 में, जो एनसीईआरटी बेस्ड चीज़ों को पढ़ेगा उसके सिर्फ पेपर में इस वीडियो से बाहर आपका कुछ नहीं आएगा। हमारा टारगेट 125 प्लस का है और वो तभी आ सकता है जब हम आपको वो चीज़ प्रोवाइड करें जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। हमने पहली वीडियो जो आपको दी थी तब हमने वेदों के बारे में बात की थी, वहां से क्वेश्चन बनेगा एक। दूसरा क्वेश्चन बनेगा, कुछ ऐसे ग्रंथ हैं आपके जो हमें प्राचीन इतिहास के बारे में जानकारी देते हैं और CTET के अंदर 60 में से 60 जिसके आते हैं वो इन टॉपिक्स को काफ़ी डिटेल से गो थ्रू करके ही एग्जाम में गया होता है। हम आपके लिए ये वीडियो जो लाए हैं इसमें IMPORTANT BOOKS की बात करेंगे। आपकी कुछ मिनट लूँगा इस वीडियो में, अंत में भी कुछ ऐसी बातें होंगी चैप्टर में जो बहुत इंपॉर्टेंट होंगी, तो शुरुआत शुरुआत में देख के बाद में स्किप नहीं करना है, पूरी वीडियो आपको देखनी है। दूसरी ये चैप्टर वाइज हमारी वीडियो है, इससे पहले हमने कौन सी चीज़ की थी, वेद किए थे। तो आज के इस चैप्टर में दोस्त हम IMPORTANT BOOKS करेंगे एंशिएंट हिस्ट्री की। क्लास शुरू करने से पहले अगर आपने हमारी बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो कर लीजिए, 10,000 से ज़्यादा स्टूडेंट कर चुके हैं। हमारे एग्जाम के अंदर पेपर 1 पेपर 2 में मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ से रिपीटेड आएंगे, तो जल्दी से इंस्टॉल कर लीजिएगा। जो मैं आज आप लोगों से बात डिस्कस करने वाला हूँ वो है कुछ ग्रंथों के बारे में, IMPORTANT BOOKS। और ये जो IMPORTANT BOOKS हैं इसमें हमने शुरुआत में 4 बुक्स पढ़ी थी जो थे हमारे वेद, जो संख्या में 4 थे। ऋग्वेद था, दूसरे नंबर पर था आपका यजुर्वेद, तीसरे नंबर पर था आपका सामवेद और फोर्थ था आपका अथर्ववेद। इनके अलावा भी बहुत IMPORTANT BOOKS हैं जिनके बारे में एंशिएंट हिस्ट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, जिनके थ्रू उनके थ्रू हमें काफ़ी जानकारियाँ मिलती हैं, क्योंकि धर्म ग्रंथ हुए, ऐतिहासिक ग्रंथ हुए, चाहे विदेशियों का विवरण हो, उन सब से हमें प्राचीन भारत के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलती है, जिसमें सबसे पहले निकलकर सामने आते हैं अरण्यक। अरण्यक ग्रंथ। जैसा कि अरण्य शब्द से आप समझ ही गए होंगे कि अरण्य ग्रंथों में वनों को पढ़ा जाता था। ये थे रिलेटेड टू फॉरेस्ट्स।
वनों से संबंधित थे और ये जो अरण्यक है इनके अंदर से ही ज्ञान मार्गी विचारधारा जो है उत्पन्न हुई। इनका देखिए, ये अरण्यक ग्रंथ आगे चल के एक विकसित रूप लेते हैं, जिनको आप बाद में क्या बोलते हैं, उपनिषद बोलते हैं। तो उपनिषद इनके बाद पढ़ेंगे। तो ये अरण्यक वनों से रिलेटेड थे और ये संख्या में थे सात। कौन कौन से थे? इन सातों के नाम आपको याद रखने हैं। पहले था ऐतरेय अरण्यक, ठीक है, दूसरा था संख्यायन, तीसरा था तैत्तिरीय, चौथा था मैत्रायणी, पांचवा अरण्यक कौन सा था? माध्यांदिन, छठा कौन सा था? वृहदारण्यक, वृहदा अरण्यक, बृहदारण्यक। सेवंथ कौन सा था? तलवकार। ये सात अरण्यक थे दोस्त। आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाएगा, अरण्यक ग्रंथ संख्या में कितने थे? सात थे। आपको चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, पूछा जाता है कौन सा अरण्यक ग्रंथ नहीं है, तो टोटल सात के सात मैंने आपको लिखवा दिए हैं। और इनका आगे सुधरा रूप ही आप क्या देखते हो? उपनिषदों के रूप में देखते हो। तो अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब अरण्यक ग्रंथों की बात करने के बाद हम बात करते हैं उपनिषद की। उपनिषद वर्ड का मतलब क्या होता है? अगर आपसे पूछूं मैं कि उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या होगा, तो इसका मतलब होता है गुरु के पास निष्ठापूर्वक बैठना। गुरु के पास निष्ठापूर्वक बैठना, इसी को ही आप क्या बोलते हैं? इसी को ही आप उपनिषद बोलते हैं। तो ये जो उपनिषद है दोस्त, इनके बारे में भी क्वेश्चन हमेशा आपके एग्जाम में आया है। और दोस्त सिर्फ इतना ही नहीं, आपसे ये पूछे कि उपनिषद के अंदर मुख्य विषय क्या है, तो उपनिषद का जो मुख्य विषय है जिनके बारे में उपनिषद में लिखा गया है वो है परम ब्रह्म की प्रतिष्ठा स्थापित करना, यानी कि हम परमात्मा को कैसे पा सकते हैं।
अब उपनिषदों की संख्या के बारे में भी क्वेश्चन काफ़ी बार आया है कि जो उपनिषद है उनकी संख्या कितनी है। तो आप बताइए कमेंट करके कि आपको उपनिषदों की संख्या कितनी लग रही है। अब देखिए उपनिषदों की अगर मैं बात करूं संख्या की तो वो होते हैं बारह। बारह उपनिषद है आपके, जहां से क्वेश्चन भी काफ़ी बार आया है, जिनके नाम है ईशावास्य, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक। देखो मुंडकोपनिषद आपने सुना होगा, किससे रिलेटेड है नीचे कमेंट करके बताओ। तो मुंडकोपनिषद है एक, एक मांडुक्य है, ऐतरेय, तैत्तिरीय, श्वेताश्वर, छांदोग्य, बृहदारण्य, बृहदारण्यक, हाँ जी, वृहदारण्य, बृहदारण्यक बिल्कुल, और कौशितकी बिल्कुल। तो ये आपके बारह उपनिषद है दोस्त, ठीक है। और इनके अंदर परम जो परम ब्रह्म है उसको कैसे प्राप्त करते हैं उसके मुख्य नियम है। अब एक क्वेश्चन आता है मुंडकोपनिषद का। किसका क्वेश्चन आता है? इन बारह उपनिषदों में से एक जो इंपॉर्टेंट उपनिषद है मुंडकोपनिषद, वहां से क्वेश्चन आता है। और वो क्वेश्चन क्या है जिसका मैंने आपको कमेंट करने के लिए बोला था, वो ये है दोस्त कि सत्यमेव जयते, सत्य की हमेशा जीत होती है। ये कहां से ले रखा है? ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है, सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से। अब एक और मुंडकोपनिषद का क्वेश्चन आता है, और वो ये क्वेश्चन आता है आपका कि मुंडकोपनिषद के अनुसार कितने वेदांग हैं? वेदांग, वेदों के अंग। तो मुंड, जो मुंडकोपनिषद है उसके अनुसार वेदांग छह हैं। मुंडकोपनिषद के अनुसार कौन कौन से हैं? शिक्षा, व्याकरण, छंद, कल्प, निरुक्त और ज्योतिष।
ये चार जो है मुंडकोपनिषद के अनुसार वेदांग है। देखिए, उपनिषद एक व्यक्ति और एक काल की रचना नहीं है। मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं। अगर आपसे पूछे कि उपनिषदों की रचना के बारे में, तो उपनिषदों की जो रचना है दोस्त, उसके लिए दो महिलाओं को निर्माण में योगदान की बात की जाती है। उसके अंदर महिलाओं का योगदान यहां से प्रश्न आता है। तो दो महिलाओं का काफी योगदान है जो विदुषी थी। कैसी महिलाएं थी? विदुषी, विद्वान महिलाएं थी, ठीक है। तो कौन कौन सी थी? गार्गी प्लस मैत्री। आपने देखा होगा स्कूल के अंदर हाउसेस जो होते हैं उनके नाम ये ज़्यादातर होते हैं, या इनको आप याद रखिए। उपनिषदों की रचना के अंदर इन दो महिलाओं का काफ़ी योगदान रहा जो विदुषी थी, गार्गी और मैत्री। दोस्तों चलो, अब आपको उपनिषदों के बारे में आउटलाइन मिली। अब बात करते हैं दोस्त कल्प सूत्र की। ये भी पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन रहा है काफी क्वेश्चन का। तो एक बार कल्प सूत्र की बात करते हैं कि ये कल्प सूत्र आखिरकार होता क्या है। देखिए, ऐसे सूत्र जिसमें विधि नियम बनाया गया हो उसे कल्प सूत्र कहते हैं। यानी कि ऐसे सूत्र जिनमें विधि नियम बनाया हो कल्प सूत्र कहलाते हैं। देखिए, जो कल्प सूत्र है दोस्तों, इसके कई बार पार्ट पूछे जाते हैं। एक तो पहला क्वेश्चन ये था कि ये है क्या, दूसरा ये कि इसके पार्ट कितने हैं। देखिए, कल्प सूत्र के चार भाग हैं, चार भाग हैं कल्प सूत्र के। तो वो चार भाग जो कल्प सूत्र के हैं दोस्त, वो है कौन से? तो सबसे पहला है श्रौत सूत्र, दूसरे नंबर का है गृह सूत्र, तीसरा है धर्म सूत्र और फोर्थ है शुल्ब सूत्र। इन चारों को आप याद रखेंगे। कल्प सूत्र के भी काफी क्वेश्चन आए हैं आपके। अब कल्प सूत्र के बाद एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है जहां से आपके क्वेश्चन आए हैं, वो है स्मृतियां, स्मृतिज।
देखिए, अगर स्मृतिज के बारे में पहला क्वेश्चन आपसे पूछेंगे तो ओल्डेस्ट स्मृति पूछेंगे। तो ओल्डेस्ट स्मृति है आपकी मनुस्मृति। क्या है दोस्त? मनुस्मृति। इनकी रचना कब की गई है? मेरे ख्याल से 100 से 300 ईस्वी पूर्व के बीच में, 100 से 300 ईस्वी के बीच में लगभग की गई है। और कई बार क्वेश्चन ये पूछा गया है कि ये जो स्मृतियां हैं दोस्त, इसके अंदर दो स्मृतियां और इंपॉर्टेंट है मनुस्मृति के बाद, वो है एक तो नारद स्मृति और एक और है उसके बाद पराशर, हाँ जी, पराशर स्मृति। इनका लेना देना किससे है? तो देखिए जो नारद स्मृति है दोस्त और ये जो पराशर स्मृति है, इन सब का लेना देना है आपके गुप्त काल के सामाजिक व सामाजिक व धार्मिक जीवन से। क्यों? क्योंकि नारद स्मृति के अंदर और पराशर स्मृति के अंदर गुप्त काल के अंदर जो सामाजिक और धार्मिक जीवन था लोगों का, उसके बारे में बताया गया है। तो ये भी आप जो है याद रखेंगे। अब स्मृति के ये दो तीन क्वेश्चन हो गए कि ओल्डेस्ट कौन सी थी, नारद और पराशर स्मृति कौन सी थी। अब एक और चीज़ याद रखना आप कि भारतीय इतिहास की अगर कथाओं की बात करें तो उसका सीक्वेंस के अंदर विवरण कहाँ पर मिलता है, तो याद रखना जो मैं चीज़ अब आपको बताने वाला हूँ वो भी इम्पोर्टेंट चीज़ है। जब भी आपसे पूछे कि भारतीय ऐतिहासिक कथाओं का क्रमबद्ध विवरण डैश में मिलता है, बताओ कहां पर मिलता है, फिल इन द ब्लैंक भरो, तो आंसर क्या दोगे बताओ? सोच लिया आपने आंसर? आंसर होगा पुराणों में मिलता है। ये जो नया टॉपिक मैं आपको बताऊंगा अब, पुराण, यहां से भी कई क्वेश्चन आए हैं। देखिए देखिए रचयिता कौन है पुराणों के? देखिए इनके रचयिता है लोमहर्ष। कौन? लोमहर्ष। और उनके पुत्र उग्रश्रवा।
इनको श्रेय जाता है दोस्त। इनकी संख्या की अगर बात करें तो 18 पुराण हैं, 18 पुराण in total. There are 18 Puranas, जिसमें से केवल 5 जो है इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। उन पांचों के नाम मैं आपको बता देता हूं। देखिए, इन पुराणों के अंदर जो 5 इंपॉर्टेंट है, 18 के अंदर से जो इंपॉर्टेंट की अगर मैं इसके अंदर बात करूं तो 5 हैं इंपॉर्टेंट। उनके नाम कौन-कौन से हैं? मत्स्य पुराण, बिल्कुल नाम सुना होगा आपने। मत्स्य पुराण के बाद दूसरा है वायु, तीसरे है विष्णु, विष्णु पुराण, वायु पुराण, है ना, बिल्कुल आपने सुना होगा। ब्राह्मण पुराण, पुराण, ब्राह्मण पुराण, और उसके बाद पांचवा कौन सा है बताओ? भागवत। वैसे तो 18 के 18 है, लेकिन इंपॉर्टेंट में जिनके नाम ज्यादा आते हैं वो 5 हैं। तो ये तो हुए हमारे पुराण। देखिए, कई बार एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि कौन से ग्रंथ को शुंग काल का मानक ग्रंथ माना जाता है। कौन सा ग्रंथ था जिसे शुंग काल का मानक ग्रंथ माना गया है, पुष्यमित्र शुंग से रिलेटेड। देखिए, जो मनुस्मृति है, हमने जब स्मृति पढ़ी थी तो उसके अंदर जो मनुस्मृति थी, ये मुझे एक और फैक्ट याद आ गया तो आपको बताया कि शुंग काल का मानक ग्रंथ भी आप मनुस्मृति को बोलते हैं। और नारद स्मृति जैसा मैं बता चुका हूं वो आपको गुप्त युग के बारे में जानकारी देती है। अब कई बार क्वेश्चन आता है जातक कथाओं का। जातक कथाओं में क्या है? जातक कथाओं में बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं हैं। ये अजंता और एलोरा की जो गुफाएं हैं उसके अंदर भी जो है इन्हीं को ही जो है दिखाया गया है। पूर्व जन्म की कथाएं किसके अंदर है? जातक कथाओं के अंदर है। तो एक ये जातक कथाओं वाली भी इंपॉर्टेंट बुक्स के अंदर बात आ जाती है। अब जातक के अंदर बुद्ध की पूर्व जन्म की कहानियां हैं, लेकिन कई बार पूछा जाता है कि हीनयान, महायान और हीनयान इसके दो पार्ट है, तो हीनयान की प्रमुख ग्रंथ कौन सा है? हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कौन सा होगा बताओ? कौन सा आपको लगता है कि हीनयान का प्रमुख ग्रंथ होगा? कथावस्तु।
आंसर क्या होगा? कथावस्तु। हीनयान का प्रमुख ग्रंथ है। और कथावस्तु में क्या है? महात्मा बुद्ध का जीवन, उनका जीवन चरित्र, अलग अलग जो कथानक है उनके साथ वर्णित है कथावस्तु में। ठीक है, बुद्ध का जीवन कथानकों के साथ में इसको कनेक्टेड करके दिखाया गया है। अब दोस्त ये जो पुराण है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताए थे, उनका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पुराणों के बारे में हमने बात की थी, टोटल अठारह थे, पांचों पांच मैंने मेन बताए। तो इस पुराण का अर्थ क्या होगा? देखिए पुराण का अर्थ है पुराना, ओल्ड, ठीक है। और इसके अंदर है क्या, अगर इसको और डिटेल से, कई बार मिलता है मुझे नीचे कमेंट के साथ थोड़ा और डिटेल में बता देते, तो मैंने सोचा कि पुराण को मैंने थोड़ा इतना डिटेल में समझाया नहीं, तो थोड़ा और डिटेल में बता दूं। तो ये जो पुराण है ना दोस्त, इसके अंदर भारत के धर्म, अपने वाली भाषा में बता देता हूं अब, हिस्ट्री यानी कि इतिहास, विज्ञान आदि की जानकारी कि उस टाइम पर किसी देश के, जैसे भारत का पुराण के अंदर क्या है, भारत के धर्म, उसकी हिस्ट्री और उसके विज्ञान के बारे में जानकारियां मिलती है। और प्राचीन काफ़ी पुराण है, जैसे मार्कंडेय, ब्राह्मण, वायु, विष्णु, भागवत, मत्स्य, ये सब प्राचीन पुराण है। अगर आपसे पूछे कि राजवंशों का वर्णन किस में है, तो राजवंशों का जो वर्णन है वो है मत्स्य पुराण में, वायु पुराण में और विष्णु पुराण में। इसमें विष्णु की कथाएं नहीं है विष्णु पुराण में। इन सब में राजवंशों का वर्णन है। पुराण टोटल एटीन है और बनाए किसने, मैंने बताया लोमहर्ष ने और उनके पुत्र उग्र शर्वा ने। पुराणों के पांच तत्व हैं। अगर आपसे तत्व पूछे जाए, कई बार यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि पुराण के तत्व, तो पुराण के तत्व कितने हैं? पांच हैं। फैक्टर्स ऑफ पुराण, सृष्टि, प्रतिसर्ग, मदवंतर, देववंश और राजवंशों का कर्मिक इतिहास, ये पांच तत्व हैं दोस्तों इसके। ठीक है, अब दो तीन आपने क्वेश्चन देखे होंगे एग्जाम के अंदर दर्शनों के, ये भी हम आज की ही क्लास में डिस्कस करेंगे। ये लंबी लंबी क्लासेस आपको बहुत महंगे महंगे पैसों में मिलती हैं। जो ये जैसे आप अभी क्लास देख रहे हो ना, आपको लग रहा होगा यार इतनी टाइम लग गया, लोग पैसे दे दे के इतनी लंबी क्लास लेते हैं।
और वो सारी चीज़ें आपको बैक टू स्कूल पर मिल रही हैं। जैसे आपको इतने पैसे खर्च करके इधर उधर मिलती हैं, तो ध्यान दे ज़रूर। देखिए, दर्शनों की संख्या है छः, दर्शन टोटल कितने हैं? छः। अब इनकी संख्या छः है तो इसका निक नेम क्या दे दिया गया है? षड दर्शन। षड का मतलब छः और छह दर्शनों का योग षड दर्शन। अब ये जो षड दर्शन है इसमें कौन कौन से मुनि थे? छह मुनि थे, उन्होंने अब अपना जो है फिलोसफी दी। उसमें सबसे पहले जो थे वे थे न्याय के बारे में। न्याय दर्शन किसने दिया? गौतम ऋषि ने। दूसरा दर्शन कौन सा था? वैशेषिक वैशेषिक दर्शन, ये किसने दिया? कणाद ऋषि ने। तीसरा कौन सा? सांख्य दर्शन। ये सारे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, देख लो उनके टॉपिक सब करवा रहा हूं आपको। सांख्य दर्शन किसने दिया? कपिल ऋषि ने। ये जो वीडियो पूरी है ना, आपको शुरू से लेकर लास्ट तक थोड़ी बहुत बोरिंग लग सकती है, लेकिन जो पूरी देख गया वो ये देखेगा कि तीन नंबर चार नंबर जरूर यहां से आएंगे, हमेशा आए हैं CTET में और आएंगे ही आएंगे। चौथा दर्शन था आपका योग दर्शन, ये किसका था? पतंजलि का। पांचवा पूर्व मीमांसा, जैमिनी, जैमिनी ऋषि। और छठा कौन सा था? उत्तर मीमांसा, ये किसने दिया? बदरायण ने, जिसे बादरायण भी बोला जाता है। ये छह दर्शन थे दोस्त, ठीक है। अब इन दर्शनों के क्वेश्चन के अलावा जैन साहित्य से क्वेश्चन भी आता है। अब जैन साहित्य को भी लगे हाथों हम देख लेते हैं इसी वीडियो में। जैन साहित्य को क्या कहते हैं? जैन साहित्य को आप आगम बोलते हो। क्या बोलते हो दोस्त? आगम बोला जाता है। और जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कहां से पता लगता है? देखिए, अगर आपसे पूछे जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कहां से पता लगेगा, तो वो पता लगेगा आपको कल्प सूत्र से। कहां से पता लगता है? कल्प सूत्र से ज्ञात होता है, ठीक है। अब कल्प सूत्र के साथ एक और बुक काफी इंपॉर्टेंट है और वो है अर्थशास्त्र। ये किससे रिलेटेड है? देखिए, अर्थशास्त्र के लेखक है चाणक्य। चाणक्य चाणक्य के दो नाम और थे, इनका असली नाम था विष्णुगुप्त और इनका एक और नाम था कौटिल्य।
चंद्रगुप्त मौर्य के टीचर थे ये। तो अर्थशास्त्र रिलेटेड किससे थी? ये इकोनॉमिक्स से रिलेटेड नहीं थी। अगर आपसे पूछे कि अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स से रिलेटेड थी, नहीं, नाम पर मत जाओ, ये पॉलिटिक्स से रिलेटेड थी, राजनीति से। पॉलिटिक्स कैसे होती है, राजनीति कैसे होती है, वो बताया गया था इस बुक के अंदर काफी अच्छे से। ठीक है, इसके अधिकरण कितने, पार्ट कितने हैं, ठीक है, पार्ट पंद्रह हैं और ये एक सौ अस्सी चैप्टर्स में है, पंद्रह पार्ट में है, एक सौ अस्सी चैप्टर के अंदर है। यानी कि अधिकरण पूछे जाएं, अधिकरण पूछे जाएं तो अधिकरण है इसके पंद्रह, लेकिन उसके बाद अगर प्रकरण पूछे जाएं तो प्रकरण है इसके एक सौ अस्सी। ये भी आपको याद रखना है। इससे किसकी जानकारी मिलती है? मौर्य काल की, मौर्य काल की ज्यादातर राजनीति के बारे में है ये। ठीक है, और ये राजनीति विज्ञान से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है ये? राजनीति विज्ञान से, इकोनॉमिक्स से बिल्कुल भी ये रिलेटेड नहीं है। ठीक है, अब एक क्वेश्चन आता है आपके संस्कृत साहित्य का, संस्कृत लिटरेचर का। अब देखिए, संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं को सबसे पहले लिखने का काम किसने किया? कल्हण ने। कल्हण ने क्या किया, सबसे पहले जो संस्कृत था उसके अंदर ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध उसने लिखा। देखिए, कल्हण ने एक बुक लिखी जिसका नाम था राज तरंगिणी। राज तरंगिणी ये बुक है कल्हण की, बहुत फेमस बुक है। और इसका रिले, इसका लेना देना किससे है? कश्मीर के इतिहास से। तो संस्कृत के अंदर साहित्य को क्रमबद्ध कल्हण ने लिखना शुरू किया। राज तरंगिणी इनकी बुक थी और ये कश्मीर के इतिहास से रिलेटेड है। अब एक और आपको बुक नाम याद रखनी है, वो है अष्टाध्यायी। का क्या नाम याद रखना है? अष्टाध्यायी, यानी कि एक ऐसी बुक जिसके अंदर आठ अध्याय हैं, एट चैप्टर, यानी कि book which has eight chapters, आठ चैप्टर्स वाली बुक अष्टाध्यायी, आठ अध्यायों का समूह। ये किसने लिखी थी बताओ? ये लिखी थी पाणिनि ने। किसने लिखी थी? पाणिनि ने। अब क्वेश्चन इससे डीप भी पूछा जा सकता है, इसकी लैंग्वेज क्या है? अष्टाध्यायी की लैंग्वेज है संस्कृत।
क्या है दोस्त? संस्कृत है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये व्याकरण की फर्स्ट बुक है, व्याकरण की फर्स्ट बुक। तो व्याकरण की फर्स्ट बुक आपकी अष्टाध्यायी पाणिनि ने लिखी, संस्कृत इसकी लैंग्वेज है। ठीक है, चलिए अब देखिए अष्टाध्यायी के ऊपर एक टीका भी लिखी गई है, इसको बेस मानकर। अगर आपसे पूछे कि अष्टाध्यायी पर एक टीका लिखी गई है, वो उसका नाम क्या है? वो लिखा था महाभाष्य, उस टीका का नाम है। और वो किसने लिखी थी? पतंजलि ने। तो पतंजलि ने एक और बुक लिखी थी महाभाष्य, वो अष्टाध्यायी के ऊपर एक टीका है, ये भी आपको याद रखनी है। ठीक है, चलो अब एक और चीज आपको मैं बता देता हूं कुछ चित्रकला के बारे में, जहां से हमें एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में पता लगा। तो चित्रकला के बारे में जो CTET में क्वेश्चन आता है वो आता है अजंता का। अजंता, तो देखिए अजंता की जो विश्व प्रसिद्ध चित्रकला है उसका पता लगा था 1819 ईस्वी में। पता कब लगा? 1819 ईस्वी में। ये तो ही इसकी पहली बात। दूसरी बात कि इसके अंदर मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये है कहां पर, अगर आपसे पूछे तो ये है आपके महाराष्ट्र में। ठीक है, इससे क्या होता है दोस्त, मौर्य साम्राज्य के पहले इतिहास तथा जो मौर्य युगीन जो है चित्रकला है उनसे भी मौर्य काल के बारे में काफ़ी जानकारी मिलती है, लेकिन इतना डीप आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। बस आप चित्रकला के बारे में अजंता तक ही सीमित रहें कि इसको कब जो है खोजा गया, 1819 ईस्वी में। चलिए अब आज के इस वीडियो में हमने किया क्या क्या। आज की इस वीडियो में हमने बहुत ज़्यादा चीज़ें कर ली। आज की इस वीडियो में हमने अलग-अलग बुक्स को देखा, पुराणों के बारे में बात की, सूत्रों के बारे में बात की, दर्शनों के बारे में बात की, स्मृतियों के बारे में बात की, उपनिषदों के बारे में बात की, अरण्यकों के बारे में बात की। तो आज की इस वीडियो में टाइम हमारा लगा है आधा घंटा, लेकिन इस आधे घंटे में हमने चीज़ें बहुत सारी की है। तीसरा चैप्टर किस चीज़ का होगा, देखिए इसके अंदर जब मैं तीसरा चैप्टर डालूंगा उसमें मैं अलग-अलग जो ट्रैवलर्स आए हैं उन्होंने किस वक्त को चुना, किसके दौरान आए, क्या-क्या उन्होंने एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में बताया, वो हम सब करने वाले हैं। तो इन वीडियोस के ज़रिए आपका CTET कहीं रुकने वाला है नहीं। जल्दी से इन वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जैसा मैंने बोला कि बैक टू स्कूल की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल ज़रूर करें, सब्सक्रिप्शन ज़रूर लें, CTET 100% आपका निकलने वाला है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों आपसे मुलाकात करता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते ज़रूर रहना है। Thank you so much everyone.